प्रश्नोत्तरी के सीरीज में आपका स्वागत है। आपके सवाल गुरुदेव के सूक्ष्म उपस्थिति में हमारे जवाब। निश्चिंत रहें, आपके समय को कतई बर्बाद नहीं किया जाएगा।
बहुत सारे लोग कहते हुए मिल जाएंगे कि जो मांस मछली खाकर साधना करता है वो सफल नहीं होता। यूं कहें तो हम सभी मांस मछली और पूजा या साधना को बिल्कुल अलग नज़रिए से देखते हैं। हमें लगता है मांस मछली तो राक्षसी भोजन है। कई साधक मांस मछली खाने वालों से घृणा भी करते हैं। क्या मांस मछली खाकर हम एक सफल साधक नहीं बन सकते? तो चलिए जानते हैं आज के वीडियो में। नियमों को बनाना, उसका पालन न करना, वास्तुशास्त्र के तरह हर नियम का समाधान निकालना हमारे फितरत में शामिल हो गई है। मांस मछली खाने वाले पूजा नहीं कर सकते, पूजा करेंगे भी तो उन्हें सफलता नहीं मिलेगी। सफल साधक बनने के लिए तामसिक भोजन का त्याग करना पड़ेगा। हमारे रविराज भाई साहब पूछते हैं कि मैं मांसाहारी हूँ, क्या गायत्री महामंत्र का मानसिक साधना कर सकता हूँ? गायत्री कोई साधारण मंत्र नहीं है या किसी नर ने इसकी उत्पत्ति भी नहीं की है। याद रखें, नर और नारायण में आकाश जमीन का फर्क होता है। ऋषि विश्वामित्र ने भगवान ब्रह्मा से गायत्री महामंत्र की प्राप्ति की और हमारे वेद मूर्ति तपोनिष्ठ पंडित श्री राम शर्मा आचार्य जी ने इसे जन जन तक पहुंचाया। कहते हैं गायत्री महामंत्र का नाम लेने मात्र से काल भी अपना रास्ता बदल लेते हैं। गायत्री साधक सूर्य के उपासक होते हैं। सूर्य की रोशनी पूरे ब्रह्मांड में समान रूप से पड़ती है। एक राजा के घर में, एक रंक के घर में एक जैसी गर्मी प्रदान करती है। ठीक उसी प्रकार गायत्री महामंत्र भी संपूर्ण ब्रह्मांड के लिए, जिसका जाप साधु, संत, महात्मा, राजा, रंक, भिखारी, ब्राह्मण, वैश्य, शाकाहारी और मांस मछली खाने वाले भी कर सकते हैं। साहब, जब आपने पढ़ाई शुरू किया तो नर्सरी में नामांकन कराया, ठीक उसी प्रकार अभी आप मांस मछली खाते हुए Gayatri साधना शुरू कर सकते हैं। आप दीक्षा भी ले सकते हैं और माला जाप भी कर सकते हैं। कोई शर्त नहीं है कि गायत्री साधक मांस मछली नहीं खाएगा। पहले आप गायत्री साधना तो शुरू करें, धीरे धीरे सब कुछ ठीक हो जाएगा।
मेरे नज़र में वो बिल्कुल अलग इंसान है जो मांस मछली खाने वालों को गलत ठहराते हैं। ये सही है कि जीव हत्या नहीं होनी चाहिए, इसका मतलब ये तो नहीं है कि हम अपने शौक भी पूरे ना करें। आप श्री रामकृष्ण परमहंस जी को जानते ही होंगे। अंतिम दिनों में उनके गले की रोग दूर करने के लिए बकरे के मांस को उबालकर उसका सूप पीना पड़ा। श्री रामकृष्ण परमहंस जी का शर्त इतना था कि उसी दुकान से मांस लेना जिसमें माता काली का फोटो लगा हो। उतने बड़े ज्ञानी महापुरुष जो स्वयं स्वामी विवेकानंद के गुरु थे, उन्होंने भी मांसाहार का सेवन किया। आप निसंकोच मांस मछली खाते हुए भी गायत्री साधना शुरू करें। जैसे जैसे आपको गायत्री महामंत्र से प्रेम होगा, आप मांस मछली खाना खुद छोड़ देंगे। ये बिल्कुल सत्य है, हमें मांस मछली नहीं खाना चाहिए। हमारा लीवर उसे पचा पचा कर धीरे धीरे कमज़ोर होता चला जाता है। चालीस वर्ष तो आपको ताकत मिलेगा, लेकिन उसके बाद हमें कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है। आप गायत्री साधना जरूर करें। गायत्री साधना आपके नियति को बदल देगी। कोई शर्त नहीं है कि मांस मछली खाने वाले गायत्री साधना नहीं करेंगे। आप मांस मछली खाते हुए भी आज से अभी से गायत्री साधना शुरू कर दें। धीरे धीरे आप खुद शाकाहारी हो जाएंगे। मिलते हैं बहुत ही जल्द अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय माँ गायत्री, जय गुरुदेव।
ऐसी बात नहीं है कि आपकी समस्या सिर्फ आपकी ही समस्या है। पाश्चात्य सभ्यता वो जीवन शैली रोज नए नए समस्याओं को जन्म दे रही है। इस वीडियो को कम से कम पांच परिचितों के पास शेयर जरूर करें, क्या पता इसके बाद उनका दिल हल्का हो जाए। अगर आपके कोई भी किसी भी प्रकार के प्रश्न हैं तो अभी कमेंट करके पूछें। आपकी टीम आपके सवालों का स्वागत करती है और उनका जवाब भी अविलंब देगी।
वीडियो देखने वाले हर भाइयों बहनों वो गायत्री परिजनों के चरणों में सादर प्रणाम।